आपने कैप्टन की चर्चा की, रोहित की चर्चा की। रोहित को आप बहुत दिनों से जानते हैं, उनके साथ काफ़ी क्रिकेट खेली है। वर्ल्ड कप में जिस तरह से उन्होंने लीड किया या इस सीरीज़ में एक्सपीरियंस प्लेयर बहुत सारे नहीं थे या बहुत सारे डिफरेंट स्टेजेस पे हमने मिस किया, उस लिहाज से उनकी कप्तानी में आपको दोनों कप्तानी में, अगर मैं वनडे वर्ल्ड कप की कप्तानी की बात करूँ और इस कप्तानी, डिफरेंट रोहित, दोनों कप्तान डिफरेंट थे या क्या सिमिलैरिटी थी? रोहित रोहित की मैं अगर बात करूँ।
नहीं, अब रोहित भाई हमेशा से ही हमें बहुत भरोसा दिखाते हैं अपने प्लेयर्स पे। अब जो भी टीम में खेल रहा है, जो भी पंद्रह हैं और जो भी खेलने वाला है, उनको बहुत भरोसा दिखाते हैं और वो सब पे बहुत ट्रस्ट करते हैं। I mean कभी कभी मैंने शायद पहले भी बोला था कि वो कभी कभी आप अपने पे इतना भरोसा ना करते हो, बट उनका भरोसा हमेशा आप पे रहता है बहुत ज़्यादा, और वो चीज़ उनमें है। टीम को पहले हमेशा जब भी वो बात करेंगे हमेशा टीम की बात करते हैं और वही एक क्वालिटी है उनकी, I mean जो उनको बेस्ट बनाती है। जिस तरह से इस सीरीज़ में भी उन्होंने यंगस्टर को इतना सपोर्ट दिया, I mean आप फील्ड पे देखेंगे, आप सबको एक्टिव रखना, वो एक वो उनकी काबिलियत है और उसकी वजह से ही शायद प्लेयर्स का फोकस ज़्यादा मेंटेन रहता है। और और आप अगर आपका कैप्टन आप पे ट्रस्ट करता है तो आप बहुत रिलैक्स भी रहते हैं कि आप आपका उनका भरोसा इतना है आप पे, तो आप जाते हैं बस अपने अपने गेम को एंजॉय करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं।
तो एक बार आपने कहा था कि जब धोनी के रिटायरमेंट के बाद में कि भाई उनके विकेट के पीछे नहीं रहने से उनकी कमी बड़ी खलती है, क्योंकि उनका बड़ा जिस तरह को गेम को समझते थे, जिस तरह को हेल्प करते थे, तो इन ए वे कुछ हद तक रोहित ने वो बड़े भाई वाली कमी जो धोनी वाले थे एकदम गाइडेंस वाला, वो कमी पूरी की है।
I mean मैं मैं समझता हूँ कि जब माही भाई रिटायर हुए थे मैं बहुत यंग था, I mean mature भी इतना नहीं था और uh, शायद बहुत ज़्यादा प्रेशर भी मेरे पे आ गया था कि क्योंकि हर चीज़ पहले वो मतलब फील्ड पे हमेशा वो गाइड करना, तो शायद जब नहीं थे तो फिर उसके बाद हर चीज़ मेरे पे आ गई थी कि मुझे कैसे करना। ऑब्वियसली थोड़ा टाइम लगता है बट धीरे धीरे आप मैच्योर हो जाते हैं। अभी रोहित भाई का सपोर्ट बहुत पहले से रहा है हमेशा बॉलिंग पे। बॉलिंग पे जो चीज़ वो 2018 या 19 में मुझे बोलते थे, शायद वो चीज़ मैं अब कर रहा हूँ। तो वो चीज़ हमेशा वो बोलते थे हमें वो पेस चाहिए, वो पेस चाहिए जो off the wicket ball batsman को टाइम नहीं मिले। वो 2018 से वो मुझे बोल रहे थे कि ये करना है, बट वो बीच में नहीं हो पाया। I mean शायद कुछ वजह रही होंगी, शायद मैं इतनी अडेप्ट नहीं कर पाया इतनी जल्दी। बट uh, उसके बाद ट्वेंटी वन के लास्ट के बाद ट्वेंटी टू जब स्टार्ट हुआ तो वो चीज़ें धीरे धीरे मैंने अडेप्ट करना स्टार्ट किया और अब अभी मुझे लगता है कि उनका सपोर्ट है, ऑब्वियसली सपोर्ट करते हैं बहुत ज़्यादा, बट वो बॉलिंग पे वो जो चीज़ वो एक्सपेक्ट करते थे मेरे से पहले, मैं अब वो करता हूँ।
हम्म।
तो वो बॉलिंग पे उतना मुझे सपोर्ट, वो ऐसा बोलते नहीं कि बॉलिंग मुझे ये चाहिए।
हम्म।
ऑब्वियसली जब वो हमेशा बोलते हैं जब लंबे स्पेल डालो तो आप थोड़ा सा थक जाते हो, तो वो हमेशा रिमाइंड कराते रहते हैं कि मुझे एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए, जो कि वो एक मेंटोर की तरह काम करता है कि आपको कभी-कभी आप थोड़ा रिलैक्स हो जाते हैं, जब लंबा स्पेल डालते हैं तो आप रिलैक्स हो जाते हैं, तो हमेशा आपको चाबी देना कि नहीं अभी एनर्जी कम लग रही है, थोड़ा एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए।
हम्म। हम्म।
बॉलिंग में थोड़ा एनर्जी का ही गेम है।
हम्म।
अब कभी-कभी आप आखिरी के ओवर में लैक करते हैं एनर्जी, तो वो फिर बॉल में वो, वो पेस या फिर वो बॉल उतना फिर वो थोड़ा डेड सा हो जाता है। तो वो एक मेंटोर का काम करता है कि पीछे से आपको बोलना कि नहीं एनर्जी चाहिए अभी, तो थोड़ा इंटेंसिटी बढ़ाओ, थोड़ा अग्रेसिव अप्रोच के साथ चाहिए बॉलिंग।
हम्म।
तो वो आपको बताते रहते हैं। और ऑब्वियसली फील्ड पे फील्ड पोजीशन भी बहुत डिस्कस करते हैं कि अभी कैसे कर सकते हैं। इवन, इवन मैच के बाद भी बहुत डिस्कस करते हैं बैठ के कि क्या सोचते हैं, अगर कोई अच्छा खेलता है, अगर कोई पार्टनरशिप अच्छी हो रही हो तो अगले दिन वापस आना है गेम में तो क्या प्लान कर सकते हैं, वो सब चीज़ें डिस्कस करते हैं।
एक चीज़ जो आपने बोली, राहुल द्रविड़ को मैं सुन रहा था, कोच हैं टीम के, और राहुल द्रविड़ जनरली बहुत हल्के में कोई चीज़ नहीं कहते, अगर किसी शख्स के बारे में बोलते हैं बहुत सोच समझ के बोलते हैं। उन्होंने एक बड़ी अच्छा एक वर्ड यूज़ किया है इंग्लिश का, ग्रेविटेट। उन्होंने कहा कि जो जितने लड़के हैं रोहित की तरफ ग्रेविटेट करते हैं, मतलब खींचे चले आते हैं, जो अगर मैं हिंदी में अगर बोलूँ तो एक आकर्षण का एक ये रहता है। ये मैंने आज तक मतलब खिलाड़ियों के बारे में, पूर्व खिलाड़ियों के बारे में सुनता हूँ, कप्तान के नहीं बहुत अच्छा कप्तान है, लीडर, ये सारे। ये जो वर्ड राहुल द्रविड़ ने यूज़ किया कि कि भाई वो एक अलग तरह का एक खींचे चले मतलब चुंबक है वो एक, तो वो उसके बारे में ये द्रविड़ ने ये बातें जो कही, चूंकि आप तो टीममेट हैं, बहुत दिनों से जानते हैं, नए लड़के भी हैं, वो एक सीनियर खिलाड़ी है, सत्रह अठारह साल से खेल रहा है, लेजेंड भी है गेम का, आप लोगों के सामने क्या वो बच्चे बन जाते हैं, आप लोग के वन ऑफ द बॉयज़ हो जाते हैं, मजाक भी करते हैं, फिर उस चीज़ के बारे में जानना चाह रहे हैं।
बिल्कुल, वो मतलब केयरिंग है एक तरह से, मतलब वो बहुत केयर करते हैं एक दूसरे की। सब भी जितने भी प्लेयर्स आते हैं टीम में, नए आते हैं, नए बच्चे आते हैं, उनकी बहुत केयर करते हैं, उनको सपोर्ट देते हैं, उनको हाथ देते हैं कि मैं आपके साथ आपका भाई जैसा ही हूँ, दोस्त बन के रहते हैं, हंसी मजाक भी बहुत करते हैं। तो ऑब्वियसली सभी सारे प्लेयर उनको एक जो ऑरा होता है ना, फिर वो खींचे चले आते हैं कि हाँ बड़े भाई जैसे हैं, कोई भी बात बोलेंगे तो आराम से सुनेंगे, कुछ भी मजाक करेंगे तो प्लेयर भी बहुत सपोर्टिव लेते हैं और बहुत और इंजॉय करते हैं। मतलब उनका प्यार बहुत है सबके लिए और एक केयर होती है ना कि वो सबकी केयर करते हैं कि हाँ जो भी लड़का आ रहा है उनकी, उनका सबके साथ अच्छे से रखना और टीम को एक परिवार जैसा रखना, वो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा रीज़न वही है।
रोहित के अलावा एक और सीनियर की बात करना चाहूँगा जो आपने भी पहले बात की है, रविचंद्रन अश्विन की। अभी मैं रविचंद्रन अश्विन का एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें उन्होंने एक बड़ी एक बातें कही कि हमने इंडिया में हम बॉलर को सेलिब्रेट नहीं करते हैं, बैट्समैन को करते हैं। उन्होंने बात की पर्टिकुलरली अनिल कुंबले के बारे में बात की कि लेजेंड ऑफ the game है, उनको उस तरह से एक स्टारडम नहीं मिला। या फिर जहीर खान की उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि मैं लकी हूँ कि मुझे भी सेलिब्रेट किया। इवन उन्होंने कहा कि आज Kuldeep जैसे आप, आपका उन्होंने बाकायदा आपका नाम लिया कि Kuldeep को भी सेलिब्रेट किया जाता है, पहले ऐसा नहीं था। आप ये चीज़, आपको ये बदलाव फील करते हैं? पहले मतलब लोग कहते थे कि बॉलर्स जो हैं वो क्रिकेट की एक अगर हायरार्की देखा जाए तो बॉलर्स को थोड़ा सा लाइमलाइट कम मिलता है डिस्पाइट अश्विन ने जो ये बात कही, और किस तरह का उनके रोल को देखते हैं एज ए सीनियर?
नहीं, बिल्कुल मुझे ऐसा लगता है कि <laughs> ऑब्वियसली आप देखते तो क्रिकेट बैट्समैनों का ही गेम है। अगर आप देखोगे तो अब बैट्समैन लोगों को ज़्यादा फेम है, I mean वो उसमें बोल सकते हैं, बट फेम इतना अलग थोड़ा एग्रेसिव वर्ड हो जाएगा, फिर आप बोलोगे कि फेम है, मतलब ठीक है, बैट्समैन डोमिनेट ज़्यादा करते हैं गेम।
हाँ, चर्चा उनकी ज़्यादा थी। और नहीं, इंडिया में जो एक हम लोग का एक माइंडसेट है कि हम जो कहते हैं जैसे अनिल कुंबले का अचीवमेंट है या इवन अश्विन का या जडेजा का जो अचीवमेंट है, प्रॉब्ली अगर, अगर उसको क्वांटिफाई कीजिए बैटिंग रन्स में तो उस तरह से सेलिब्रेट नहीं होता है। तो ये कभी बात, ये हालांकि अश्विन अब उस स्टेज पे है, इस बात को कहते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं।
बिल्कुल, मुझे ऐसा मानता है कि हाँ, बिल्कुल इंडिया में <laughs> नहीं, बैट्समैन की हमेशा रहे, क्योंकि जितने बड़े-बड़े बैट्समैन निकले हैं इंडिया से, सुनील गावस्कर सर, उसके बाद सचिन सर, तो अब विराट भाई, फिर रोहित भाई, धोनी भाई, तो उनका बहुत नाम है। I mean Rahul sir, फिर इसके बाद V V S Laxman sir, Veeru भाई, इन लोग का बैट्समैनों का और है, सौरभ सर, ये लोग सब प्लेयर रहे हैं।
हम्म,
तो बॉलर्स में भी ऐसे रहे हैं, बट उतना शायद नहीं हो पाया बॉलर्स में।
हम्म,
अनिल सर के, जहीर भाई लोग बहुत प्लेयर रहे हैं, बट अभी भी, अभी भी मैं बोलता हूँ ऐसा होता है, बट अभी थोड़ा शायद मुझे लगता है बॉलर्स को भी बहुत सपोर्ट मिलता है। I mean fans भी रिस्पेक्ट करते हैं और देखते हैं और इम्पोर्टेंस समझते हैं बॉलर्स की क्या होती है, तो अच्छा लगता है देख के। I mean मैं इतना सोचता नहीं हूँ, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं इतना सोचता नहीं कि लोग मुझे जाने या ना जाने, मुझे कोई फ़र्क उतना पड़ता नहीं है।
हम्म,
I mean मैं बस जो मुझे काम है खेलने का मैं फील्ड पे खेलता हूँ, बाकी उतना नहीं उसके बारे में सोचता। बट ऑब्वियसली अब अगर आपको, आप अगर परफॉर्म करते हैं, अगर कोई आपका टैलेंट रिकग्नाइज होता है तो फिर अच्छा ही लगता है। और आने वाले टाइम में होपफुली और बहुत बेटर होगा, इक्वली होगा, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और रही बात आर अश्विन और ऐश भाई की, बिल्कुल मैंने बहुत सारी क्रिकेट उनके साथ खेली है और मैं बहुत अपने आप को लकी भी मानता हूँ कि मैंने उनके साथ ड्रेसिंग रूम शेयर किया है, फील्ड पे भी काफ़ी टाइम खेले हैं साथ में, तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। I mean बहुत नॉलेज है उन्हें गेम की, बहुत परख है और बैट्समैन को बहुत रीड भी करते हैं, क्योंकि हमेशा नई नई चीज़ें करने की कोशिश करते हैं और बहुत हेल्प करते हैं। मेरी उन्होंने बहुत हेल्प की है। इवन जब हैदराबाद टेस्ट मैच में खेल रहा था, जब वो लोग एच बाई टेस्ट मैच खेल रहे थे, टेस्ट मैच के बीच में ही वो मुझसे बात कर रहे थे कि अगर कि अपने आप को कैसे तैयार करना है, तो वो मुझे बता रहे थे कि अपने आप को अपने आप को प्रिपेयर कैसे करना है टेस्ट सीरीज़ के लिए। तो मुझे वो बहुत चीज़ें बॉलिंग में उन्होंने हेल्प की कि ये तू क्या सोचता है बॉलिंग करते टाइम, अभी मैच खेल रहा हो तो कैसे अप्रोच करेगा, अब नेट्स में जब बॉलिंग कर रहा है तो क्या सोच के बॉल डाल रहा है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें उन्होंने बोली कि बॉलिंग में और सर्टन चेंजेस क्या कर सकता है, इधर से एंगल्स वगैरह, मतलब वो चीज़ बहुत मायने भी रखती है।
हम्म।
अगर अगर वो बोलते तो मैं अच्छे से सुनता हूँ, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और और शायद से आपको याद होगा रांची टेस्ट मैच मैंने दो चार दौड़ के बॉल डाली थी, वो चीज़ मैंने वहीं पे सीखी थी कि मैं उन्होंने जब बोला कि वो ट्राई करना, तो उससे भी बहुत कुछ सीख आइडिया मिलता है आपको बॉलिंग करने का।
हाँ हाँ। तो ये सीखने वाली बात आपने कही, तो कई बार आप इस मुद्दे पे बात हुई है, जैसे आप खुद सोचते होंगे कि आपके करियर आपने 2017 में धर्मशाला में टेस्ट मैच खेला, उसके बाद जब भी आप पारी में पाँच विकेट लेते हैं अगले मैच में ड्रॉप हो जाते थे। ठीक है, वजह अलग अलग वजह थी, हम लोग सब जानते हैं, कभी कॉम्बिनेशन या कभी अलग वजह है। लेकिन जब आप अश्विन को देखते हैं, अश्विन ऑल टाइम ग्रेट हैं और उनको जब विदेशी ज़मीन पर नहीं मिलता है प्लेइंग इलेवन में और वो उस चीज़ को कंसोल करते हैं, इस मुद्दे पर कई बात हुई, जैसे आपको भी जैसे मौके उस तरह से नहीं मिले जितने मिलने चाहिए थे, कई लोगों को लगता है। इस इसको कैसे अपने आप को कैसे समझाऊं, अपने आप को पूरी दुनिया कह रही है कि नहीं होना चाहिए होना चाहिए, फिर व्हाटएवर टीम में ग्यारह लड़के ही आएँगे। इस पे कभी अश्विन से आपने बात की है कि भाई आप कैसे इसको हैंडल करते हैं, मुझे बताओ यंगस्टर?
मैं नहीं, मैंने मैंने कभी ये बात
नहीं, या इनडायरेक्ट में सीखने को मिला कि अरे यार इस बंदे में आप कभी लगा कि इस बंदे में इतना पेशेंस है, इतना बड़ा हो गया, अगर ये इस चीज को स्पोर्टिंगली लेता है तो हमारे लिए सीखने की चीज है।
नहीं, बिल्कुल देख देखो आपको देखते हो प्लेयर को किसी को तो आपको सीखने को तो बहुत कुछ मिलता है, बट कभी मैंने ऐसा सोचा नहीं है, मतलब शायद यंग एज में बहुत सोचा होगा, कभी लगता होगा कि नहीं खेल रहा हूँ तो बुरा लगता होगा, बट अब मुझे नहीं ऐसा लगता, फील नहीं होता मुझे।
हम्म। हम्म।
और मुझे ऐसा लगता है कि
लेकिन सोशल मीडिया में चलता था पाँच विकेट आप लेते थे कि भाई पाँच विकेट मत लेना इस पे।
नहीं नहीं, मैं मुझे लगता है कि जब मैं नहीं खेलता तो बहुत रिलैक्स रहता हूँ मैं, क्योंकि आप पे प्रेशर ही नहीं है, आप आराम से बैठे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, आप बाहर बैठे हैं तो आप अपना ड्यूटी जो भी आपकी है वो करते हैं, आप ट्रेनिंग प्रॉपर करते हैं, तो मैं बहुत रिलैक्स रहता हूँ।
हम्म।
अब मुझे बहुत रिलैक्स फील होता है कि अब नहीं खेल रहा हूँ तो मैं इतना सोचता नहीं, मैं हमेशा सोचता हूँ कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं उस टाइम में सोचूँगा कि मुझे क्या करना है।
हम्म।
ऑब्वियसली अब सिचुएशंस की आप बात करते हैं, आप सोचते हैं कि फील्ड पे क्या चल रहा है, आप कभी भी सोचते हैं, कभी आप अकेले बैठते हो तो सोचते हैं कि अच्छा ये सिचुएशन है तो अगर मैं होता तो क्या कर सकता था। तो ये आप खुद से ही बात करते हैं, आप अपने आप को उस पोजीशन में रखते हैं और सोचते हैं। बट मैंने ऐश भाई से कभी इस बारे में बात नहीं की, अगर ज़रूर कभी मौका मिलेगा तो ये बात शेयर करें, क्योंकि वो हमेशा हर सीरीज़ में आते हैं और उतना ही उतना ही पैशनेट रहते हैं गेम के लिए और हर चीज़ करने के लिए।
हम्म। हम्म।
और I mean मुझे लगता है कि बहुत लकी है हम लोग जो उनके साथ खेलने को मिलता है इंडिया में, बाहर में, हर जगह जिस तरह से वो एक्सपीरियंस लेके आते हैं। वाकई मतलब आपके अगर आपकी टीम में ऐसा सीनियर स्पिनर हो जो प्रॉपर मैच विनर हो तो आपके लिए काम बहुत इजी हो जाता है।
तो जो ऐश और जड्डू ने किया है पिछले दस सालों में 2013 से लेके अब वो लोग अपने करियर के एक देखा जाए अलग स्टेज पे हैं, बहुत ज़्यादा दिन की अगर शायद क्रिकेट ना हो, अब पूरा दारुमदार आप लोग को है, तो वो डोमिनेंस, वो जो मैच विनिंग है, आपको लगता है कि भाई इस चीज़ को जब देखते हैं, क्योंकि हम लोग हमेशा अगले जनरेशन बैट्समैन की बात करते हैं कि भाई चलो विराट और रोहित हैं इस जनरेशन के बैट्समैन, तो आप बोलते हो कि गिल आया या पंत आया, किसी की भी यंगस्टर की आप बात करते हो। सिमिलरली बॉलिंग में वो एक्सपेक्टेशन अब आप लोगों से, आप हों या फिर अक्षर हो या कोई भी स्पिनर आए, तो इस चीज़ को दबाव के तौर पे देखते हैं या फिर लगता है कि नहीं यार ये एक इतनी अच्छी विरासत है, इसको हम लोग को कंटिन्यू रखना है?
मैं तो चाहता हूँ अभी खेले हैं, अभी फिट हैं।
हाँ।
और जड्डू भाई तो ऑब्वियसली भी बहुत फिट हैं, तो जड्डू भाई तो काफ़ी टाइम तक रहेंगे।
हम्म।
आयुष भाई भी फिट हैं बहुत, आईपीएल खेल रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ काफ़ी लंबे तक खेलें। और उसके बाद बिल्कुल सबका टाइम आता है, जैसे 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 खेलते हैं गेम या फिर जैसे एज होती चली जाती है तो फिर नए लड़के भी आते हैं, तो बाय the time थोड़ा मुझे भी थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा खेलने का। तो अभी इस बारे में इतना सोचा नहीं है, बट अच्छा लगेगा कि साथ में तीनों खेले और अक्षर भी साथ में रहे, तो I mean एक एक जो कॉम्बिनेशन बना रहता है ना चार स्पिनर का, क्वालिटी स्पिनर का, उनके साथ रहना, ड्रेसिंग रूम शेयर करना और बहुत कुछ सीखने को मिलना। इवन not only bowling में, बहुत हर चीज़ में, बैटिंग में भी बहुत सपोर्ट मिलना, उनसे बहुत कुछ आइडिया मिलना कैसे बैटिंग करते हैं इस सिचुएशन में, तो वो भी सब चीज़ों की बात करना तो काफ़ी अच्छा लगता है।
हम्म। इस जर्नी को आप Kuldeep अगर आप देखा जाए पूरी अपनी जर्नी को आप देखते हैं, आप आए मुंबई इंडियंस के नेट्स में गए थे, आपने सचिन तेंदुलकर को अपने गेंदबाजी से पहले उनको नेट्स में प्रभावित किया था, वो घटना से लेके अब तक की घटना, उस घटना के बारे में याद है तेंदुलकर वाली बात या उनसे पता?
बिल्कुल, मैं उस टाइम मुंबई इंडियंस की टीम में था उस टाइम में, 2012 की बात है।
हाँ।
तो इंडिया और अंडर 19 में खेल रहा था, अंडर 19 से मैं सीधा ऑस्ट्रेलिया हमारा टूर था, तो ऑस्ट्रेलिया टूर से मैं आया था सीधा मुंबई इंडियंस, और शायद आधा पाँच छः मैच हो गए थे। उस समय बहुत एक्साइटेड था मैं कि टीम में बड़ी फ्रेंचाइजी के साथ मैं जुड़ रहा हूँ, और सत्रह साल का था मैं। तो टीम में जब मैं पहले दिन गया, रात में पहुँचा था, अगले दिन सचिन सर बारह बजे प्रैक्टिस करने वाले थे दोपहर में, तो राहुल सांघवी सर का मैसेज आया कि कल प्रैक्टिस पे पाजी को बॉल डालनी है। तो मैं बहुत एक्साइटेड था कि पाजी को बॉल डालूँगा। तो जब नेट्स में बॉलिंग की मैंने उनको, एक दो बार आउट भी किया था मैंने उनको, तो तो काफ़ी देर उन्होंने बात भी की थी मेरे से। तो वो एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। उस टाइम रोहित भाई भी टीम में थे, उनका भज्जू पाते काफ़ी सीनियर प्लेयर थे, तो उनसे भी काफ़ी बात हुई थी। तो एक वो अलग स्टेज थी मतलब अंडर नाइनटीन से निकल के जाना उतने आईपीएल आईपीएल टीम में जाना, इतने सीनियर प्लेयर के साथ बैठना, एक्सपीरियंस उनको देखना खेलते हुए, तो बहुत कुछ मतलब समझ में आना क्रिकेट को एक्चुअली में तब समझ में आया कि क्रिकेट एक्चुअली में ये क्रिकेट है और बहुत कुछ सीखने को मिला वहाँ से। I mean not only कि क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू, बाकी चीज़ों पे भी बहुत सोचने को मिला कि आप अपनी लाइफ कैसे बिल्ड करनी चाहिए। बट शायद थोड़ा टाइम लगता है और धीरे धीरे जब जैसे आप मैच्योर होते हैं तो आपको ज़्यादा चीज़ें बेहतर समझ में आती हैं।
मैदान में आपको देखूँ या मैदान के बाहर देखूँ, आपके चेहरे पे हमें हमेशा एक मुस्कान रहती है, आप ज़िंदा दिली का सबूत रहता है। लेकिन एक दौर रहा है आपके साथ, वो अगर कहूँ एक डार्क फ़ेज़ रहा जब आप टीम से बाहर हुए, उसी समय में आपको इंजरी होती है, टीम में कंपटीशन इतना ज़्यादा है। वहाँ से अपने आप को ये हौसला देना कि भाई मैं टीम में वापस आऊँगा, अच्छा करूँगा, उस वक्त में कौन था आपके साथ या फिर उस समय किसने आपको गाइड किया या ये जज्बा कहाँ से आता है? क्योंकि वो एक फेज़ था आपके जहाँ पर कोई एक यंगस्टर रहेगा 20-22 साल 24 साल का लड़का, तो उसको लगेगा कि यार कैसे क्या होगा, आगे क्या होगा।
नहीं, जब तक मैं टीम में था तब तक तो मतलब इतना नहीं है, मुझे याद है कि टाइम अच्छा नहीं चल रहा था, बॉलिंग भी नहीं अच्छी चल रही थी, परफॉर्मेंस नहीं हो रही थी, बट कोच कपिल सर का हमेशा सपोर्ट रहा है, जिस तरह से वो हमेशा बात करते थे। कभी-कभी टाइम बहुत ख़राब हुआ, ऐसा नहीं कि वापस जाके मैं घर पे भी बहुत मेहनत करता था, फिर भी कोई सीरीज़ आती थी जिसमें अपॉर्चुनिटी मिलती थी तो वो अच्छा नहीं होता था। तो समझ में नहीं आ रहा था कि मतलब क्या करूँ। बहुत लोगों ने बहुत आइडियाज़ भी दिए हैं कि ऐसा करना है, तो बिल्कुल नहीं समझ में आया। फिर उसी दौरान मैं इंजर्ड भी हो गया था और फिर शायद से इंजरी से मुझे वो ब्रेक मिल गया अपने पे काम करने का। और जब मैं इंजर्ड हुआ तो सीधा स्ट्रेट अवे चार साढ़े चार महीने के लिए बाहर हो गया। सर्जरी होने के बाद जब मैं एनसीए में था तो आशीष कौशिक हमारे फिजियो थे, उन्होंने मुझे एक बड़ी अच्छी बात बोली थी, शायद वो मेरे लिए काम कर गई थी। उन्होंने बोला था कि Kuldeep अगर जब भी क्रिकेट स्टार्ट करना, जब रिहैब कंप्लीट हो जाए तो कोशिश करना कि जो ये राइट लेग है इस पर जब लैंडिंग पैर है, ये लैंडिंग लेग, इस पर उतना लोड ना आए, मतलब फटाक से, मतलब ज़्यादा होल्ड ना करे ज़मीन पे, पड़े और फटाक से आगे निकल जाए। तो ये चीज़ मुझे उस टाइम समझ में नहीं आई, बट उन्होंने बोला तो मुझे सोचा कि चलो ट्राई करूँगा ये। फिर वो चीज़ करने के लिए मुझे फिर वो अपने अंदर मोमेंटम लाना था बॉलिंग में। मोमेंटम के लिए मुझे थोड़ा अपनी पेस बढ़ानी थी रनअप में, एग्रेसिव अप्रोच के साथ। मैंने इस पहले स्लो ट्राई किया था, बट स्लो में वो आराम से टाइम ले रहा था, क्योंकि आप स्लो जब आप चलोगे, जैसे मैं पहले चलता था वॉक में, तो वो अपने आप पैर पड़ता था और वो काफ़ी टाइम लेता था।
हम्म।
फिर वो उसके लिए मैंने फिर थोड़ा सा एग्रेसिव अप्रोच की मैंने, बट मेरा एंगल तभी भी ऐसा ही था, एंगल मैंने चेंज नहीं किया था उस टाइम पे। और उस, उससे पहले सुनील जोशी, जोशी भाई हमारे यूपी के कोच थे, उन्होंने बहुत बार ऐसा बोला कि ये चीज़ कर सकता है तो स्ट्रेट एंगल से कर सकता है बॉलिंग या फिर एंगल यूज़ करना। बट उस टाइम मैं बहुत कंफ्यूज था कि मैं अभी, क्योंकि मैं उस टाइम पे खेल रहा था रेगुलर और वो चीज़ मुझे ट्राई करने में मुझे डर लग रहा था कि मैं करूँ कैसे करूँ, बट उनका वो सही था कहना, बट मैंने ट्राई नहीं किया उस टाइम। जब मैं इंजर्ड हो गया उसके बाद जब मैं आया इस चीज़ करने के लिए कि जो मेरा रिदम हुआ थोड़ा तेज़ हुआ एग्रेसिव अप्रोच के साथ, तो जब मैंने वो स्टार्ट किया और वो फिर वो अपने आप पैर थोड़ा कम पड़ा और अपने आप बॉडी आगे निकलने लगी, तो वो फिर वो पेस बढ़ गई, तो वो पेस बढ़ गई।
हम्म।
तो फिर ऐसे ही मैं कानपुर में प्रैक्टिस मैच खेल रहा था, ऐसे ही क्लब का मैच खेल रहा था, तो मैंने सोचा कि इस पर ट्राई करता हूँ मैं, इस क्लब के मैच में ट्राई करूँगा। क्लब के मैच में मैंने जब वो ट्राई किया तो वो जो पेस से जो बॉल जा रहा था तो बैट्समैन के पास कम टाइम हो रहा था, फिर वो बीट हो रहा था, फिर उसको उतना ईजिली नहीं मिला था।
हम्म।
तो मुझे लगा कि शायद मैं इस पर काम करूँ। फिर मैंने अपने कोच को बोला, कपिल सर को, कि मुझे ऐसा ऐसा लगा, तो सर ने भी बोला अच्छा ठीक है।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि उन्होंने भी बहुत चीज़ें पूछी, मैं ऐसा ऐसा नहीं कि उन्होंने ऐसा बोला कि उन्होंने पूछा मुझसे कि ऐसे करने से शायद तेरी स्पिन कम हो जाए अगर, अगर हाथ प्रॉपर नहीं खुला।
हम्म।
उन्होंने, मैंने भी पूछा इनसे, मैंने एक्चुअली मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने भी पलट के मुझसे पूछा शायद अगर, अगर रोटेशन नहीं होगा तो ये कम होगा। तो उन्होंने फिर हमने उस टाइम मुझे याद है कि मैंने काफ़ी सर के साथ काम किया और मेरा पैर भी सूज जाता था, ये वाला स्वेलिंग आ जाती थी, तो फिर आइसिंग कर कर के मैंने मुझे सोचा था कि जितना बॉलिंग अभी करूँगा तो शायद बेटर हो जाएगा, तो आइसिंग कर कर के मैं करता था। उसके बाद उसी दौरान एनसीए में रोहित भाई भी आए थे, उन्होंने ये चीज़ करने से पहले उन्होंने मुझे बोली थी कि जल्दी से फिट हो जा, आई मीन उनका यही कहना था जल्दी से फिट हो जा और जो चीज़ मैंने तुझे बोली है उस पर ही काम करना है, मुझे नहीं पता तो यहाँ से जाएगा कैसे काम करेगा, कोच को पकड़ जिसको भी पकड़, उसके साथ इस चीज़ पे काम करना है कि पेस आना चाहिए, पेस आना चाहिए, नहीं तो फिर वो फिर जैसे पहला रहेगा तो फिर वो शायद तो इम्प्रूवमेंट नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
तो उनकी बात भी ये थी कि मैं कैसे चीज़ लाऊंगा, तो ये चीज़ फिर मैंने की तो ऑटोमेटिकली ये चीज़ थोड़ा पेस बढ़ गई, बट उसको रिदम आने के लिए मुझे काफ़ी टाइम मिला, वो चार पाँच महीने लगे मुझे याद। 2022 आईपीएल में खेल रहा था, आईपीएल में भी बहुत सपोर्ट ऋषभ और रिकी पॉन्टिंग ने बहुत सपोर्ट किया, जिस तरह से रिकी ने सपोर्ट दिखाया, स्पेशली जब मैं नया नया टीम में आया था, और जिस तरह से मुझे कंधे पे हाथ रख के बोला कि तू यहाँ पे आया है और तू सारे मैच खेलेगा, कोई टेंशन मत लेना बस।
हम्म।
जिस तरह का कॉन्फिडेंस उन्होंने दिखाया और और जो चीज़ मैं ये करके गया था, ये रिदम में अपना करके गया था, और उस रिदम से जब मैं नेट I I P L के प्रैक्टिस मैच में बॉलिंग कर रहा था तो वो बहुत अच्छा आ रहा था बॉल मेरे हाथ से।
हम्म।
तो उस टाइम रिकी ने बोला कि नहीं बस यही चीज़ पे काम करना है, ये बेस्ट चीज़ है, बस लाइन चेंज कर, हमें लाइन पे बस काम करना, लाइन और लेंथ पे बस इतना ही काम किया मैंने और पूरा सपोर्ट रहा है ऋषभ का, तो ऑब्वियसली पूरा रहा है, सबने देखा ही है।
हम्म।
तो वहाँ से कभी-कभी ऐसा आईपीएल में भी हुआ कि रिदम मेरा टूट गया है, बहुत से दो ओवर के बाद टूट गया, मैं भूल जा रहा था। तो उस चीज़ को आने के लिए मुझे छः महीने लगे उस रिदम को सेट होने में।
हम्म।
अब जाके मतलब पिछले डेढ़ साल में आप देखेंगे तो रिदम वो सेट है।
एक चीज़ आपने रिकी पॉन्टिंग की बात की है, रिकी पॉन्टिंग ने जो भरोसा जताया उसकी एक क्या आपको लगता है एक वजह ये भी हो सकती है कि शेन वॉर्न जो अब इस दुनिया में नहीं है, बहुत ज़्यादा हाईली आपको रेट करते थे, उम्मीदें थी। आपके भी एक स्पेशल, आपने भी ऑलवेज you spoke about कि भाई कैसे वॉर्न को आप लुक अप टू करते थे। जब ये बात सुनी आपने, जब उनका जिस तरह से उनका निधन हुआ, उसके बाद से हम लोगों ने नहीं सुना कि भाई आपका क्या रिएक्शन था, मतलब किस तरह से, मतलब आप, आपने इस, मतलब इस न्यूज़ को कैसे आपने डाइजेस्ट किया? मतलब
नहीं, मुझे याद है जब उनका निधन हुआ था तो मैं, हम लोग मोहाली में थे और मोहाली में टेस्ट मैच खेल रहे थे, तो शाम को पता चला था। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगा कि वो कोई फैमिली का बंदा चला गया और मैं एक्चुअली मेरे आँसू आ गए, मैं रो रहा था क्योंकि मैं हमेशा उनसे बात करता था, उनके साथ टच में था और उनको, उनके निधन से दस दिन पहले मेरी बात हुई थी। तो उन्होंने बोला था कि मैं अभी इंग्लैंड में आऊँगा और शायद उस, उसके बाद इंग्लैंड में सीरीज़ होने वाली थी, टेस्ट सीरीज़ शायद।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि मैं इंग्लैंड में आऊँगा, फिर इंग्लैंड में मिलता हूँ मैं। तो पर्सनली मेरा तो ऐसा लगा कि मेरा कोई पर्सनल पर्सन मतलब पर्सनली मैं उनको बहुत अच्छी तरह से जानता था और फैमिली की तरह ही मैं देखता था और कभी मुझे ज़रूरत पड़ती तो मैं हमेशा उनको ही, उनसे ही बात करता था। कभी ऐसा सोचा नहीं था लाइफ में कि मैं उनसे कभी मिल पाऊँगा या फिर बात करूँगा, क्योंकि उनको ही क्रिकेट देख के मैंने सीखी, बॉलिंग जो भी सीखी मैंने उनको देख के ही सीखा। तो बहुत लकी भी मानता हूँ अपने हिसाब से कि मैंने उनके साथ इतना टाइम स्पेंड किया और वो टाइम भी, भी नहीं भूल सकता जब सिडनी में मैं टेस्ट मैच खेला था, जिस तरह से उनका इन्फ्लुएंस था मेरी बॉलिंग पे और जिस तरह से वो चार टेस्ट मैचों में पहले तीन टेस्ट मैच नहीं खेला था, जिस तरह से हर टेस्ट मैच में मुझसे बात करना, मुझे सपोर्ट करना और नई नई चीज़ें बताना, और उसके बाद जब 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 मैं टेस्ट मैच खेल रहा था तो शायद सबसे खुश वही थे।
हम्म।
तो मैं वो चीज़ें बहुत मिस करता हूँ। और जिस तरह मैं अभी बॉलिंग कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद अगर वो होते तो उनको बहुत अच्छा लगता है कि, कि जिस तरह से मैं अपनी क्रिकेट एंजॉय कर रहा हूँ, जिस तरह से मेरे हाथ से बॉल चल रहा है, फिर मैं बॉलिंग कर रहा हूँ, उनको बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
और मैं एक्चुअली मैं बहुत मिस करता हूँ कि इतने बड़े प्लेयर रहे हैं और इतनी नॉलेज थी गेम की और उतना टाइम रहा उनके साथ बिताया और बहुत सिखाया उन्होंने बॉलिंग के बारे में और बट हाँ दुख तो होता ही है।
हम्म। चलिए मैं अब तो दूसरे सेक्शन पे जाऊँगा, लेकिन इस जर्नी पे एक आखिरी सवाल करना चाहता हूँ Kuldeep. पिछले जो आपका इंटरनेशनल सफ़र रहा है, 12 टेस्ट मैच, 103 वनडे और 35 टी ट्वेंटी मैच रहे हैं। जब आप इस स्टेज में देखते हैं, जैसे अगर इसको मैं कहूँ एक यहाँ से कह सकते किसी चीज़ से शिकवा या गिला, या आपको लगता है कि कुछ चीज़ें इस जब इस फिगर को देखते हैं, नंबर ऑफ मैचेस को, इस तरह से अपनी अपनी जर्नी को कैसे देखते हैं?
नहीं, बढ़िया है। I mean हर हर इंसान को लड़के खेलना पड़ता है और अपने लिए एक जगह बनानी खुद को बनानी पड़ती है, कोई किसी के लिए बनाता नहीं है। और जितने भी मैचेस खेला हूँ मैं मेहनत से खेला हूँ अपने और जितना भी एक इंडिया इंडिया के लिए एक टेस्ट मैच भी खेलना बहुत बड़ी बात है और इतने सारे इंटरनेशनल मैचेस खेलना प्राउड तो मैं बहुत फील करता हूँ और होपफुली मैं ऐसे ही खेलूँ आगे।
हम्म।
मैं यही चाहूँगा हमेशा कि अपने आप को फिट रखूँ और क्रिकेट बस चलती रहे मेरी। इंडिया के लिए जितना मैं खेल सकूँ उतना ही खेलूँ और एंजॉय करूँ अपने क्रिकेट। और कोई शिकवा गिला शिकवा तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर मैंने देखे हैं अपने, हमारे यूपी से आशीष जैदी भाई थे जो इंडिया के लिए नहीं खेल पाए अनफॉर्चुनेटली, इतने अच्छे फास्ट बॉलर रहे हैं, तो उनको देख के लगता है कि उनको इतने अच्छे होने के बावजूद भी उनको टेस्ट कैप नहीं मिली।
हम्म। हम्म।
तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं इंडिया के लिए खेला और कोई गिला शिकवा नहीं किसी चीज़ का। होपफुली ऐसे ही परफॉर्म करूँ और ऐसे ही आगे देश के लिए खेलता रहूँ।
इसी में चूँकि आपने बोला मायूस, एक सवाल जो आप लोगों ने वर्ल्ड कप इतना अच्छा खेला 2023 वाला, लगातार इतना अच्छा खेला, वो मायूसी पूरी टीम मेंबर को हुई और आपको भी होगी, जाहिर सी बात है। अब से करीब छः महीने बाद एक T twenty world cup West Indies में, और कई लोगों को माना जा रहा है कि ये बहुत सारे जो लेजेंडरी खिलाड़ी हैं उनके लिए आखिरी वर्ल्ड कप और आप लोग के लिए एक मौका, उस T twenty world cup West Indies में उसकी चुनौती को कैसे देखते हैं? और लग रहा है कि भाई जो शायद अधूरा सपना था उसको पूरा किया जा सकता है वेस्ट इंडीज में, यूएसए में।
बिल्कुल, जिस तरह से क्रिकेट खेल रहे हैं और जिस तरह से अभी क्रिकेट हमने खेली है, अगर वैसे ही खेलते रहे तो ऑब्वियसली हमारे पास बहुत चांसेस हैं। और क्योंकि गेम ऐसा ही है, आप किसी को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि आप यही जीतेंगे यही जीतेंगे। क्रिकेट गेम ऐसा है, आपको हर दिन बेस्ट होना ही पड़ेगा अगर आपको टूर्नामेंट जीतना है, चाहे वो सेमीफाइनल हो, चाहे फाइनल हो, चाहे आपका फर्स्ट गेम हो।
हम्म। हम्म।
और तैयारियां बहुत अच्छी रही हैं। वर्ल्ड कप के बाद हम जितने भी तीन जितने छः सात टी ट्वेंटी खेले हैं, काफ़ी अच्छी तैयारियां रही हैं। टीम भी काफ़ी अच्छी है हमारी। अगर टीम बनेगी, सिलेक्शन होगा अभी, तो ऑब्वियसली जो भी टीम जाएगी वो बेस्ट टीम जाएगी और उम्मीद करते हैं कि वर्ल्ड कप काफ़ी अच्छा खेलेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Kuldeep हमसे बातचीत करने के लिए, और हम उम्मीद करते हैं कि जो वनडे वर्ल्ड कप की जो ट्रॉफी थी वो भले ही आखिरी लम्हों में फिसल गई थी, लेकिन ऐसा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के दौरान नहीं होगा।
बिल्कुल।